A square plus B square is equal to C square, जिसे pythagoras प्रमेय के नाम से जाना जाता है, और आपने इसे स्कूल में इस नाम से जरूर पढ़ा होगा। लेकिन जितनी चर्चा इसकी स्कूल में होती है उससे कहीं ज़्यादा इस चीज़ पर विवाद पूरे भारत भर में होता है। और इसकी बड़ी वजह यह है कि भारत का एक बड़ा ग्रुप ऐसा मानता है कि इस थ्योरम की खोज pythagoras ने नहीं बल्कि हमारे ऋषि baudhayana ने की थी। और इस चीज़ को लेकर इंटरनेट पर हज़ारों आर्टिकल मिल जाएंगे जो ऐसा प्रूव करते हैं कि baudhayana theorem को चुरा कर इसका नाम pythagoras theorem रख दिया गया था। लेकिन क्या ये सारी बातें सच है या फिर सिर्फ एक रूमर है जिसे इंटरनेट पर चलाया जा रहा है ताकि इंडिया के लोगों को झूठी दिलासा देकर प्राउड फील करवाया जाए? और अगर ये बात सही में सच भी है तो क्या इसका कोई प्रूफ भी है या नहीं, सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, हमारे चैनल को subscribe करें ऐसी और वीडियोस के लिए। दोस्तों ये पहली बार नहीं है जब हमारे ऋषि मुनियों की थ्योरीज और आइडियाज़ को चुराकर उसे अंग्रेजी नाम देकर हमें ही पढ़ाया जाए। बात करें हम न्यूटन की ग्रेविटेशनल थ्योरी की या फिर pythagoras की थ्योरी की। pythagoras की थ्योरी के बारे में कई सारी बातें हैं और उसके प्रूफ भी है जो ऐसा बताते हैं कि इस थ्योरी को pythagoras ने चुराया था। कई थ्योरी तो ऐसा भी कहते हैं कि pythagoras प्रमेय को किसी और ने बनाया था, लेकिन इस पर नाम pythagoras का लगा दिया गया था। सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या सच में ये थ्योरी हमारे महान ऋषि baudhayana की खोज है। दरअसल baudhayana ऋषि, जिसे वैदिक काल का पहला गणितज्ञ माना जाता था, वह वैदिक स्ट्रक्चर को स्टडी करते थे और गणित विद्या को इन्वेंट करते थे और उसकी स्टडी करते थे। उनकी एक बुक भी है जिसका नाम है baudhayana Sutram, और इस बुक को स्टडी करने के बाद पता चला कि pythagoras theorem के खोज से 200 साल पहले ही baudhayana ऋषि ने इसे अपनी बुक में लिख दिया था। दरअसल ये थ्योरी को संस्कृत में लिखा गया है, जिसका मतलब हिंदी में होता है कि विकर्ण पर अगर कोई रस्सी रखी जाए तो उसके ऊर्ध्व और क्षैतिज भुजा पर बनने वाले वर्ग के योग के बराबर होता है। जैसे आपने A square plus B square is equal to C square यानी कि pythagoras प्रमेय के नाम से पढ़ा है। इस श्लोक से आप साफ-साफ देख सकते हैं कि कैसे pythagoras theorem जो कि 570 बीसी में इन्वेंट हुआ था, उससे पहले ही इस बुक में baudhayana ऋषि ने इसको मेंशन किया है। लेकिन अब इस चीज़ को जानते हैं कि आखिर baudhayana ऋषि ने इस सूत्रम की खोज कैसे की थी। तो दरअसल एक खेत में काम करते वक्त उन्होंने खेत में एक रेक्टेंगल को बनाया और एक रस्सी को उस रेक्टेंगल के विकर्ण के रूप में उपयोग किया। फिर उन्होंने विकर्ण को भुजा मानकर तीन स्क्वायर बनाए। लगातार स्टडी करने पर पाया कि भुजा और आधार का वर्ग कर्ण के वर्ग के बराबर होता है और इसे ही संस्कृत भाषा में एक लाइन में उन्होंने डिस्क्राइब कर दिया। पर सोचने वाली बात तो ये है कि अब हमारे पास तो प्रूफ भी है कि pythagoras प्रमेय असल में baudhayana Sutram है, तो फिर हमारी किताबों से इस नाम को क्यों नहीं हटाया जाता है और इसके पीछे क्या वजह है? असल में ऐसा नहीं है कि कभी किताबों से इस pythagoras प्रमेय को हटाकर baudhayana प्रमेय किए जाने पर विवाद नहीं हुआ है। यहाँ तक कि कर्नाटका में जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी के लिए एक टास्क फोर्स टीम बनाई गई थी, तब उस task force chairman Madan Gopal ने भी इस पर सुझाव दिया था कि pythagoras प्रमेय का नाम बदलकर baudhayana प्रमेय रख दिया जाए। वही साल 2015 में science and technology minister doctor Harshvardhan ने भी इस पर यह बात कही थी, लेकिन फिर भी इस चीज़ को नहीं बदला गया, क्योंकि हमारे इंडिया में ऐसा मानना है कि कभी भी baudhayana ऋषि ने या फिर यूनानियों ने इस थ्योरी को अपना इन्वेंशन नहीं माना, सिर्फ उन्होंने इसे गणित के रूप में ही यूज़ किया।
इस वजह से इंडिया में इस थ्योरी का पूरा क्रेडिट pythagoras को दे दिया गया है। लेकिन आपको ये बात भी पता होनी चाहिए कि baudhayana ऋषि से पहले भी इस थ्योरी को इनडायरेक्टली यूज़ किया जाता था। दरअसल ऐसा माना जाता है कि एंशिएंट सिविलाइजेशन में पिरामिड बनाने के लिए इस थ्योरी का ही यूज़ किया जाता था। वही बेबीलोन कल्चर में भी यही थ्योरी को यूज़ करते थे, लेकिन वहाँ इसे इनडायरेक्टली वर्क में यूज़ करते थे। वहाँ किसी भी बुक में इस चीज़ का मेंशन नहीं है। ऐसे अब अगर आप देखोगे तो यहाँ तीन मत बन जाते हैं कि ये थ्योरी बेबीलोन कल्चर की देन है, दूसरा baudhayana ऋषि की और तीसरा pythagoras की। लेकिन यहाँ ये बात तो प्रूफ हो जाती है कि हमारे भारतीय ऋषि baudhayana ने भी इसे इन्वेंट किया था, लेकिन इस बात को जानकर भी हमारे भारत में इस थ्योरी को pythagoras theory नहीं किया गया है। लेकिन आप इस प्रमेय को pythagoras प्रमेय की जगह baudhayana प्रमेय कहे तो ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी और वीडियोस के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।